अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Learning with Xee. आज हम general science GSC101 का लेक्चर नंबर 2 पढ़ेंगे। Physics lecture number 2, kinematics 1। Kinematics मैंने आपको पहले लेक्चर में भी बताया था कि फिजिक्स की ब्रांच है <clears throat> जिसमें हम मोशन को स्टडी करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे फिजिकल क्वांटिटीज। तो फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती हैं? हर वो क्वांटिटी जिसको हम मेजर कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं, वो फिजिकल क्वांटिटी होती है, चाहे उसके यूनिट डिराइव्ड यूनिट हो, बेस यूनिट्स हो या सप्लीमेंट्री यूनिट्स हो। A physical quantity is that which can be described or measured in terms of fundamental या बेस यूनिट्स को ही फंडामेंटल यूनिट्स कहा गया है, जैसे कि हम मैट्रिक में बेस यूनिट्स कहते हैं। डिराइव्ड और सप्लीमेंट्री यूनिट्स। मैस और लेंथ और temperature of any quantity can be measured, यानी किसी भी चीज़ का वजन, वजन, उसकी लंबाई, उसका क्या टेम्परेचर हो रहा है, उसको हम उसकी पैमाइश कर सकते हैं। That quantity is known as physical quantity, उसको हम फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। The measurement remain the same within the accuracy of the measuring system irrespective of who makes those measurements. यानी इसकी मेजरमेंट जो इसकी पैमाइश है वो चेंज नहीं होती। जैसे कि पहले लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था कि अगर कोई चीज़ 10 सेंटीमीटर की है उसकी लंबाई, तो 10 सेंटीमीटर की ही रहेगी, चाहे जितने मर्जी बंदे जो हैं उसको चेक कर रहे हों। तो फिजिकल क्वांटिटी वही चीज़ होती है कि जितने मर्जी साइंटिस्ट, रिसर्चर्स या कोई आम बंदा उस पर पैमाइश करे, उसकी वही रहे। Some examples of physical quantities are length, area, volume, time, frequency, speed, volume, mass, force, electric and magnetic parameters, strength of materials etcetera. ये इसकी मिसालें दी गई हैं। अब आ जाती हैं नॉन फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती हैं। पहले हमने पढ़ा फिजिकल क्या होती हैं। फिजिकल वो जो हम, हम मेजर कर सकते हैं। तो जो चीज़ें हम मेजर करके नहीं बता सकते, जिसकी पैमाइश नहीं हो सकती, हम उसको क्या कहेंगे? Non physical quantities. Quantities which do not have the same value for all observers, यानी उस केस में क्या था फिजिकल क्वांटिटीज में कि सारे ऑब्जर्वर्स के लिए सेम वैल्यू आती है, इसमें सेम नहीं होगी। But are dependent upon who is making the measurement, that is are subjective, are non physical quantities. उसको सब्जेक्टिव क्वांटिटीज भी कहते हैं और नॉन फिजिकल क्वांटिटीज भी कहते हैं।
Examples are emotive और acoustic measurement like love, hate, beauty, happiness etcetera. यानी ये चीज़ें पर्सन टू पर्सन वेरी करती हैं, कोई इसको डिस्क्राइब नहीं कर सकता। अगर कोई किसी से कितना प्यार या कितनी नफरत करता है वो खुद भी इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। कोई कितना खुश है वो उसको मेजर नहीं करके बता सकता। जैसे किसी चीज़ का वजन एक किलोग्राम है, खुशी को हम तराजू में नहीं तोल सकते, इसलिए ये क्या होंगी, नॉन फिजिकल क्वांटिटीज होंगी। अब फिजिकल क्वांटिटीज की दो मेजर ब्रांचेस हैं, वेक्टर और स्केलर। ये भी हम <clears throat> देख लेते हैं, आपने पहले भी पढ़ा होगा। वेक्टर क्वांटिटी वो होती है जिसकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन भी होती है। फिजिकल क्वांटिटी के लिए आपको मैग्नीट्यूड चाहिए होती है, यूनिट चाहिए होता है, और वेक्टर में इसमें अगर ये चीज डायरेक्शन ना हो तो वो स्केलर होती है। The quantity which requires a direction along with magnitude and unit for its representation. Example velocity, displacement, acceleration, force, momentum. Scalar quantity which requires only magnitude and direction for its description. Example distance, speed, mass, time, work, pressure etcetera. अब इसमें ही हम देख लेते हैं कि अगर डिस्टेंस है ना तो स्केलर है, लेकिन वही डिस्टेंस अगर एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में है कि एक सीधी बस स्ट्रेट लाइन पाथ है, तो उसी डिस्टेंस को हम displacement भी कह सकते हैं। यानी आप ये भी कह सकते हैं कि displacement की मैग्नीट्यूड जो होती है वो डिस्टेंस हो सकता है, लेकिन डिस्टेंस ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि शॉर्टेस्ट जो डिस्टेंस होता है ना किसी जगह का वो होता है displacement. अगर लॉन्गेस्ट या कह लो टर्न्स ले ले के रूट है तो वो खाली डिस्टेंस होगा, वो displacement नहीं होगा। इसी तरह अगर एक स्पीड है कि आप कितनी पे जा रहे हैं, चालीस पे, चालीस मीटर पर सेकंड पे, पचास पे या जो भी, अगर वो एक खास डायरेक्शन में है, चाहे वो दाईं तरफ या बाईं तरफ या सीधा या पीछे, तो वो वेलोसिटी है। और अगर उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है तो वो स्पीड है। इस तरह ये चीजें आपस में रिलेशन रिलेशन में है, रिलेट करती हैं एक दूसरे से। एडिंग स्केलर क्वांटिटीज। अब स्केलर क्वांटिटीज को ऐड करने का तरीका बहुत सिंपल है, जैसे हम करते हैं सिंपल मैथ में चार जमा पाँच इस तरह ही। लेकिन जो वेक्टर क्वांटिटीज होती हैं उनको हेड टू टेल रूल के जरिए ऐड करते हैं। We add them just like everyday arithmetic, that is five liters of milk and seven liters of milk added we give added give twelve liters of milk. <clears throat> जब हमने हेड टू टेल रूल की बात करनी है तो हम ये करते हैं कि पहले वेक्टर के हेड से दूसरे वेक्टर की टेल मैच करती है। इसी तरह ये तीसरा वेक्टर है अगर, तो ये इसके हेड से इसकी टेल मैच करती है, लेकिन जो रिजल्टेंट वेक्टर होता है ना वो उसकी टेल पहले वेक्टर की टेल से और हेड आखिरी वेक्टर के हेड से। इस तरह आप मल्टीपल ऐड कर सकते हैं, चाहे आपने दो वेक्टर्स का ऐड करना है, चाहे थ्री को ऐड करना है, चाहे फोर को, चाहे आप ज्यादा को कर रहे हो। उसका तरीकाकार यही होता है कि जो रिजल्टेंट वेक्टर है उसने पहले वेक्टर की टेल से मैच करना है और आखिरी वेक्टर के हेड से मैच करना है, और बाकी सारे इसके साथ जुड़ते जाएंगे इसी तरह के हेड से टेल, हेड से tail. Vectors are not added with simple arithmetic rules, जैसे वही टू प्लस टू फोर, इस तरह नहीं ऐड होते। ये वही चीज लिखी हुई है, join the head of the first vector with the tail of second vector, जो मैं आपको भी बता चुकी हूँ। To get the resultant vector join the tail of first vector with the head of second vector. This is known as head to tail rule. जब हेड टू टेल रूल की डेफिनेशन पूछी जाएगी तो आप यहाँ से यहाँ तक बता के इसकी डायग्राम मस्ट होगी, और ये A plus B plus A plus B is equal to C equal B plus A, यानी ये सेम आता है। ये इन्होंने तीन वेक्टर का एक और भी करके दिखाया हुआ। Scalar and physical quantities. Scalar में स्केलर ही ऐड होता है, वेक्टर ऐड नहीं होता, लेकिन स्केलर और वेक्टर्स आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं। Scalars are physical quantities which do not need a direction to define, like a mass of 4 kg or 11 liters of milk, etc. While vectors are physical quantities which are incomplete unless direction is specified, like a force of 200 Newton acting upwards. यानी वो ये कह रहे हैं कि जो वेक्टर है ना वो तब तक कंप्लीट नहीं है जब तक आप उसकी डायरेक्शन ना बताएं। जैसे कि अगर कोई फोर्स लग रही है 200 न्यूटन की अपवर्ड ऊपर की तरफ, it is pertinent to mention that physical quantities already defined as vectors, जैसे कि weight, acceleration, velocity etcetera normally do not require mention of direction in a problem unless it changes during the course of the solution. यानी हमें वेट की डायरेक्शन नहीं बतानी पड़ती कि वजन कहाँ लग रहा है, अनटिल एंड अनलेस कोई ऐसा प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन निकाल रहे हों जिसमें हमें उसकी डायरेक्शन को बताना पड़े। डिस्टेंस, कोई भी दो पॉइंट्स हैं, चाहे वो आपके घर से आपकी यूनिवर्सिटी का रास्ता या आपकी यूनिवर्सिटी से किसी और जगह का रास्ता है, तो वो उन कितना रास्ता है वो उसका डिस्टेंस होता है। Moving between two points from A to point B covers distance. अब displacement क्या होता है? शॉर्टेस्ट डिस्टेंस उसका। Distance between two points in particular direction is called displacement. The SI unit of both distance and displacement is meter. Meter is the base unit. Some units are smaller than meter and some are larger.
जितने भी इस तरह की रिलेशन में है ना चीजें, जैसे डिस्टेंस और displacement का यूनिट सेम होता है, स्पीड और वेलोसिटी का होता है इस तरह सेम, और भी कुछ चीजें होती हैं इस किस्म की जिनके यूनिट सेम होते हैं, लेकिन वो डायरेक्शनल क्वांटिटी जो होती है वेक्टर, उसके लिए हमने बताना होता है कि ये वेक्टर क्वांटिटी है। स्मॉलर यूनिट्स कौन से हैं, ये आप इससे बहुत वेल नोन है, सेंटीमीटर, मिलीमीटर और माइक्रोमीटर। इसी तरह लार्जर यूनिट हम जैसे स्मॉलर यूनिट्स हम छोटी मेजरमेंट्स के लिए यूज़ करते हैं, लार्जर यूनिट्स हम बड़ी मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर हमने कोई चीज़ की पैमाइश करनी है यूजुअली हम सेंटीमीटर में करते हैं, लेकिन अगर हम <coughs> कहीं पे ट्रैवल कर रहे हैं तो एक या कह लो कि एक सिटी से दूसरी सिटी का डिस्टेंस बता रहे हैं तो फिर हम किलोमीटर्स में बताते हैं। तो इसके लार्जर यूनिट्स किलोमीटर, मेगामीटर या एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स और लाइट ईयर का भी यूनिट होता है, ये बहुत लार्जर यूनिट्स हैं। यहाँ बुक में एक मिस्टेक है, यहाँ टेन रेस की पावर इलेवन आना था और इसी तरह यहाँ टेन रेस की पावर ट्वेंटी वन, क्योंकि जब हम सिग्निफिकेंट फिगर में कन्वर्ट करते हैं हमने इसकी जीरोस काउंट करने होते हैं, फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट, फिर पॉइंट, और जितने जीरो होते हैं उसकी उतनी पावर आती है। तो ये चीज़ आप लोगों ने जब आप पेपर वगैरह देंगे या कोई Assignment वगैरह करेंगे तो उसमें आपने करेक्शन करके लिखनी है कि ये टेन की पावर है इलेवन, इसी तरह टेन की पावर है twenty one. Difference between distance and displacement, कि इसमें क्या फ़र्क होता है। सबसे पहला ये कि डिस्टेंस जो होता है स्केलर है और displacement क्या है वेक्टर, वही लिखा हुआ है। Distance is a scalar quantity while displacement is a vector quantity. Displacement needs direction while distance not, वो भी इसी वजह से क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी को डायरेक्शन चाहिए होती है। Distance is the length of the actual path traversed by an object during motion in a given interval of time. यानी जितना आपके घर से आपकी यूनिवर्सिटी का रास्ता है, चाहे जितने भी टर्न्स आ रहे हैं, जिस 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 मर्जी डायरेक्शंस में से आप घूम के जा रहे हैं, एक्चुअल जो उसका रास्ता है वो क्या है, वो उसका डिस्टेंस है। वाइल displacement क्या होगा कि आप सड़क उस तरफ मुड़ती है नहीं मुड़ती, आप उसका क्या है शॉर्टेस्ट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के दरमियान में कागज पे लाइन खींच के दिखा दो कि ये जो है इसका छोटा सा रास्ता बनता है, वो displacement होगा। Displacement is the shortest distance between the two points of the object in a particular direction during a interval of during a given interval of time. अब इसमें आपने एरो हेड जो अगर आप कॉपी पे बनाओगे तो वो किस तरफ बनाओगे, जैसे अगर आप अपने घर से यूनिवर्सिटी की तरफ जा रहे हो तो आपकी वेक्टर की टेल होगी आपका घर और वेक्टर का हेड होगा आपकी यूनिवर्सिटी। इसी तरह अगर आप उस यूनिवर्सिटी से निकल के घर की तरफ जा रहे हो वो बनाओगे तो आपका टेल जो होगी यूनिवर्सिटी वाली साइड पे बनेगी और हेड आपका उस तरफ बनेगा जो आपके घर की डायरेक्शन।
The value of distance can never be negative or zero, while the value of displacement can be negative or zero. ये तभी हो सकता है अगर फाइनल और इनिशियल जो है पोजीशन कोइंसाइड कर रही है, इन्हें आपस में मैच कर रही है। The actual distance traveled by an object in a given interval of time can be equal or greater than the magnitude of displacement. Equal तब हो सकता है जबकि सीधा सीधा रास्ता हो और जो रास्ता हो वही उसका displacement हो, वरना ग्रेटर ही होता है, कम नहीं हो सकता, क्योंकि displacement ऑलरेडी वो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है तो वो उससे कम नहीं हो सकता। While the displacement of an object between two points tells about the shortest distance between two points, it can be less than the distance. ये डिस्टेंस से हमेशा कम हो सकता है, लेकिन <clears throat> डिस्टेंस कभी भी इससे कम नहीं हो सकता। Speed, the distance covered in specific period of time, यानी एक, एक, अ, मिनट में या एक घंटे में हम कितना फासला जो है वो तय कर रहे हैं, वो उसकी स्पीड होती है। It is a scalar quantity, its unit is metre per second, its formula is speed. इसका साइंटिफिक नोटेशन है इसकी वी, डिस्टेंस की एस होती है यूजुअली और टाइम का छोटा टी होता है। अब ये भी आप गौर कर लें कि ये भी वी है और ये भी वी है, पर इसमें स्पीड और इसमें फर्क ये होता है इसके ऊपर ये क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर हेड हम डाल लेते हैं। The displacement covered in specific period of time, कि एक घंटे में या एक मिनट या जो भी टाइम है उसमें आपने कितना displacement कवर किया है वो उसकी वेलोसिटी है। It is a vector quantity, its unit is metre per second, its formula is ये displacement और नीचे टाइम सेम है इसकी तरह, बस फर्क ये है कि यहाँ पे डिस्टेंस है तो यहाँ displacement है। We do not normally indicate direction with speed or velocity, but their name differentiate between vector and scalar quantity. Velocity being a vector and speed a scalar quantity, direction is only mentioned if it changes or required in the solution of the problem. यानी अगर हम कोई न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे होते हैं हम सिर्फ तभी उसकी डायरेक्शन बताते हैं, अदरवाइज नहीं बताते। अब एवरेज वेलोसिटी को यहाँ डिस्कस किया गया। एवरेज वेलोसिटी क्या होती है? अगर velocity time to time change हो रही है, जैसे हम कहीं जा रहे हैं, कहीं पर ट्रैफिक ज़्यादा होती है, गाड़ी को या बाइक को स्लो होना पड़ता है, कहीं पे ट्रैफिक कम होती है, हम गाड़ी को तेज़ी से चला लेते हैं, तो उस केस में अगर हम उसकी एवरेज निकालना चाह रहे हैं कि हमारी एवरेज स्पीड कितनी गई थी या हमारी एवरेज वेलोसिटी कितनी गई थी, तो हम शॉर्ट शॉर्ट इंटरवल्स को या अगर दो ही स्पीड चेंज हुई है तो दो को हम प्लस करके जितनी है उससे डिवाइड कर लेते हैं, जितने इंटरवल हैं हमने बनाए हैं। For solution of problems, we have divided velocities in different types. Initial velocity. Initial velocity भी थोड़ी सी स्लो होती है और फाइनल पे भी जाके जब गाड़ी ने ब्रेक लगानी होती है, आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी रुकती है, वो भी स्लो होती है। दरमियान में गाड़ी में वेरिएशन होती है। Initial is the velo initial velocity is the velocity which is at the start of the problem. Its symbol is Vi. Final velocity which is the asking at the end of the problem. Its symbol is Vf. Average velocity क्या होती है? दोनों का टोटल करके हम टू पर डिवाइड कर दें। Total displacement covered in total interval of time. Instantaneous velocity, instantaneous होती है लम्हाती, एक छोटे से इंटरवल में, यानी हम एक मुख किसी एक ब्रिज से गुजरते हुए हमने बताना कि इसमें हमारी कितनी थी, वो इंस्टेंटेनियस होगी, वो वेरी कर सकती है और दूसरी के बराबर भी हो सकती है। कांस्टेंट वेलोसिटी, कांस्टेंट वेलोसिटी क्या होगी कि अगर हम किसी एक ऐसी जगह पे जा रहे हैं, जैसे अगर हम साठ की स्पीड पे जा रहे हैं तो थ्रू आउट ही साठ की स्पीड पे गाड़ी चल रही है तो वो कांस्टेंट होगी। वेरिएबल वेलोसिटी, वो अगर कहीं पे ट्रैफिक है, कहीं पे नहीं है, कहीं पे हम बीस पे जा रहे हैं, कहीं पे तीस पे, कहीं पे चालीस पे या कहीं पे साठ पे, तो वो क्या है, वेरी कर रही है, चेंज हो रही है, तो वो वेरिएबल होती है। All have the same symbolic representation which is V, यानी ये हमने डिफरेंट टाइप्स जो बताई हैं उन सबको हम वी ही कहते हैं वेलोसिटी के लिए। All velocity have the same units, that is metre per second. लिखने में फर्क है, बोलते हैं इसको मीटर पर सेकेंड ही है। The formulas for finding the average and instantaneous velocities, ये एवरेज वेलोसिटी का फार्मूला है V F plus V I over two, ये भी आप पीछे वी एवरेज का पढ़ चुके हैं, डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। और ये इंस्टेंटेनियस, यहाँ पे delta T approaches to zero इसलिए लिखा हुआ है कि छोटेस्ट टाइम इंटरवल हम बता रहे हैं कि उस टाइम पे हमारी क्या वेलोसिटी थी। रिलेटिव वेलोसिटी, रिलेटिव मोशन हम तब करते हैं जब देखें हमारे सामने एक गाड़ी, दो, हम भी बाइक पे जा रहे हैं या हम कार पे जा रहे हैं तो हमारे साथ से एक और गाड़ी या बाइक गुजर रही है। अगर गाड़ी और बाइक जो है हमारी डायरेक्शन में होगी और वो हमें ओवरटेक कर रही है, बेशक उसकी स्पीड हमसे ज़्यादा हो तो हमें उसकी इतनी स्पीड नहीं फील होती, और अगर हम ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं उसकी स्पीड कम भी होगी तो हम क्योंकि फौरन तेज़ी से गुजर जाएंगे उसके पास से, तो हमें लगेगा कि उसकी स्पीड तेज़ थी। तो ये होती है रिलेटिव स्पीड या रिलेटिव वेलोसिटी।
Relative velocity is always a velocity when there are two or more bodies moving with respect to each other. यानी कम से कम दो बॉडीज होनी चाहिए जो आपस में इंटरेक्शन हो रहा है, जिनका इससे ज्यादा भी हो सकता है। Relative velocity has two relationships. Two ये है कि सेम डायरेक्शन में होती है तो हमें ये ज्यादा वाली में से माइनस करेंगे, वन वाली तो इतनी फील हो रही है, यानी अगर एक तीस की स्पीड में जा रही है, एक बीस की स्पीड में जा रही है, तो हमें कितनी फील होगी, दस की स्पीड महसूस होगी। स्लो प्रोसीजर लगेगा ना, क्योंकि सेम डायरेक्शन। और ऑपोजिट में दोनों प्लस करके, ये अगर तीस और बीस है तो वो पचास फील होगा हमें, कि इतनी तेजी से कोई चीज हमारे पास से गुजर रही है। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन होता है change in velocity over time. जैसे अभी हम कह रहे हैं कि कहीं पे हमें गाड़ी तेज चलानी पड़ती है, कहीं पे कम, तो क्या है वो गाड़ी एक्सेलरेट हो रही है। एक्सेलरेशन होता है, अगर एक्सेलरेशन वर्ड हम पॉजिटिव एक्सेलरेशन और नेगेटिव दोनों के लिए भी ले सकते हैं कि अगर गाड़ी रुक भी रही है, लेकिन नेगेटिव एक्सेलरेशन के लिए एक और वर्ड बोला जाता है डिसेलरेशन। यानी अगर जैसे हम गाड़ी रोकते हैं, ब्रेक लगाते हैं, तो बाद में गाड़ी जीरो पे आ जाती है ना, तो वेलोसिटी क्या हो रही होती है, वो कम हो रही होती है, तो उसके लिए वर्ड होता है deceleration. Acceleration, the time rate of change of velocity. As a unit of acceleration is meter per second square. It is a scalar, it is a vector quantity. Acceleration is equal to change in velocity over time. Change in velocity होती है VF minus VI. इसके ऊपर हम, क्योंकि ये वेक्टर नोटेशन है, इस पे डालेंगे क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है, ये इसका फॉर्मूला है। Acceleration and deceleration both have similarities and differences. Similarities are both are vector quantities and have same unit. Difference is acceleration is increase in velocity over the time interval. Deceleration is a decrease in velocity over the time interval. यहाँ पे भी गलती है, डिक्रीज इन वेलोसिटी आना है, आई नहीं है यहाँ पे। आगे उसने <clears throat> एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व किया हुआ है। A runner on a race track runs 400 meter in 42.8 second. What is the average speed? तो आपके पास ये डिस्टेंस भी दिया हुआ है, टाइम भी दिया हुआ है। हमें पता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम होती है स्पीड, तो हम 400 को 42.8 से डिवाइड कर देंगे, हमारे पास स्पीड आ जाएगी। यही इन्होंने किया हुआ है। पहले हमने लिखना होता है गिवन डाटा। गिवन डाटा ये है हमारे पास, स्पीड, टाइम, इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड कि हमने क्या फाइंड करना है, एवरेज स्पीड, फॉर्मूला हमें आ-, पता है वो लिखेंगे, और इसको सोल्व करके आंसर आ गया ये 9.35।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करें। अगर आपका इस लेक्चर के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की भरपूर कोशिश करूंगी। अल्लाह हाफिज़।